यह एक अंधेरी और तूफानी रात थी और बेबी शेरू खुद को जंगल के किनारे एक सुनसान बस स्टॉप पर इंतजार करते हुए पाया। बेबी शेरू एक प्यारा शेर का बच्चा जिसकी बड़ी भावनात्मक आंखें और फूला हुआ अयाल था, ने अपनी पसंदीदा लाल टी शर्ट और ग्रे shorts पहनी हुई थी। हवाएं पेड़ों के बीच से हू करती हुई चल रही थी और वह चारों ओर घबराहट से देख रहा था। जंगल में असामान्य सी खामोशी थी, बस कभी कभार पत्तों की सरसराहट सुनाई देती थी। उसने अपनी घड़ी देखी और सोचा कि बस इतनी देर क्यों हो रही है। उसके माता पिता ने उसे देर। बस के अंदर ज्यादातर सीटें खाली थीं, सिर्फ कुछ धुंधली परछाइयाँ पीछे की सीटों पर बैठी थीं। बेबी शेरू ने आगे की सीट पर बैठते हुए पीछे मुड़कर घबराहट से देखा। ड्राइवर, एक बूढ़ा आदमी जिसकी खोखली आंखें थीं, ने उसे हल्की सी सिर हिलाई और बस को फिर से चलाने लगा। जैसे ही वे चले, बाहर के पेड़ आपस में मिलते हुए लगने लगे और आगे की सड़क कोहरे से घिर गई। बेबी शेरू के मन से डर हट नहीं रहा था कि कुछ भयानक होने वाला है। अचानक बस ने एक तेज मोड़ लिया और मुख्य सड़क से हटकर एक संकरी मिट्टी की पगडंडी पर चलने लगी। माफ कीजिए, मुझे लगता है आप गलत रास्ते पर जा रहे हैं, बेबी शेरू ने ड्राइवर से कहा, लेकिन बूढ़ा आदमी चुपचाप आगे देखता रहा। उसकी आंखें अंधेरी सड़क पर टिकी हुई थीं। बाकी यात्री भी चुप थे, उनके चेहरे अंधेरे में छिपे हुए थे। बेबी शेरू का दिल तेजी से धड़कने लगा। उसने सीट के किनारे को कसकर पकड़ लिया क्योंकि बस उबड़ खाबड़ रास्तों पर तेजी से दौड़ने लगी। अचानक बस में एक ठंडी हवा चली जिससे बेबी शेरू कांप उठा। लाइट्स झपकने लगी और पीछे की परछाइयां हिलती हुई लगने लगी, जैसे वे अपनी जगह बदल रही हों। बेबी शेरू की आंखें डर से फैल गईं। उसने यात्रियों को ध्यान से देखना चाहा, लेकिन हर बार जब वह मुड़ता, वे अलग अलग स्थानों पर दिखाई देते, पहले से और भी पास। उसके अंदर घबराहट बढ़ने लगी। यह ठीक नहीं है, उसने खुद से फुसफुसाया, सोचते हुए कि बाहर कैसे निकला जाए। बस अचानक जंगल के बीच में रुक गई। दरवाजे चरमराते हुए खुले, लेकिन कोई हिला डुला नहीं। बेबी शेरू ने कठोरता से निगलते हुए सोचा, क्या मुझे उतर जाना चाहिए? बाहर की हवाएं और जोर से गूंज रही थीं, जिनके साथ अजीब सी फुसफुसाहट भी थी जो उसके रोंगटे खड़े कर रही थी। फिर बस के पीछे से एक धीमी आवाज आई, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था, छोटे बच्चे, आवाज ने कहा। बेबी शेरू जड़ हो गया। उसका दिल जोर से धड़क रहा था। परछाइयां अब और भी पास आ गई थीं और वह अब उनके भूतिया चेहरे देख सकता था, जिनकी आंखें अंधेर। अपनी हिम्मत जुटाते हुए बेबी शेरू अचानक आगे की ओर दौड़ा। उसने ड्राइवर के पास से गुजरते हुए बस से छलांग लगा दी। उसके पैर ठंडी गीली जमीन पर पड़े जैसे ही वह बाहर आया, बस के दरवाजे उसके पीछे जोर से बंद हो गए। बेबी शेरू ने मुड़कर देखा, लेकिन बस पहले ही कोहरे में गायब हो रही थी और उसके यात्री खिड़कियों से बाहर दिख रहे थे, जैसे कि उन्हें घूर रहे हों। भारी सांस लेते हुए बेबी शेरू को एहसास हुआ कि वह अब अकेला था जंगल के बीच में। जैसे ही उसे लगा कि अब कुछ और गलत नहीं हो सकता, एक हल्की सी हंसी पेड़ों के बीच गूंजी। उसने घबराहट से चारों ओर देखा। दूर एक छोटी सी भूतिया आकृति दिखाई दी। उसने अपनी हड्डियों जैसी उंगली से इशारा किया। उसकी आंखें अंधेरे में डरावनी चमक रही थीं। मेरे साथ चलो, उसने फुसफुसाया। बेबी शेरू के पैर कांप रहे थे, लेकिन वह जानता था कि उसे वहां से जल्द से जल्द निकलना होगा। पीछे देखे बिना वह जंगल में दौड़ने लगा, उम्मीद करते हुए कि वह सुरक्षित वापस पहुंच सके, इससे पहले कि परछाइयां उसे पकड़ लें।